तो दोस्तों आज की इस वीडियो में करने वाला हूँ बाइसिकल के लिए आने वाले एक Mechanical Speedometer की Unboxing Review और Test, साथ ही साथ Installation भी। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप भी अपने बाइसिकल में एक Mechanical Speedometer लगाना चाहते हैं तो यार ये वीडियो आपके लिए है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारा कुछ आपको दिखा देता हूँ। एक चीज़ और, वीडियो पसंद आए तो यार लाइक ज़रूर करना, बनाने में मेहनत लगती है। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। तो कुछ इस तरीके से पैक हो गया है प्रोडक्ट। चलिए फटाफट इसे कट करके कर लेते हैं ओपन। ओके, यहाँ पे पैकेजिंग हो गई है कट। अंदर दिखाई दे रहा है हमारा प्रोडक्ट का बॉक्स, निकाल लेते हैं बाहर। तो बड़े ही सिंपल से बॉक्स में पैक करके भेजा गया है प्रोडक्ट, वीक सा, और बॉक्स यहाँ पे डैमेज भी है। होप कर रहा हूँ कि प्रोडक्ट यहाँ पे डैमेज ना हो। ऊपर लिखा है Speedometer for exercycle and bike, नीचे कुछ इमेजेस हैं, साथ ही साथ हमारे मल्टीमीटर का भी एक इमेज है। बॉक्स के अदर साइड सेम चीजें मेंशन है। यहाँ पे दो इमेजेस बने हैं, एक तो Speedometer का, दूसरा हमारे गियर का, किस तरीके से कहाँ पे लगेगा। इसके अलावा बॉक्स के अदर साइड बिल्कुल सेम चीज, टॉप पे भी वही है क्यूआर कोड के साथ। ये था बॉक्स का ओवरव्यू। फटाफट इस सील को करते हैं कट और कर लेते हैं इसे ओपन। तो इस तरीके की पैकेजिंग मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं की थी। फिलहाल चलिए करते हैं बॉक्स को ओपन। कुछ इस तरीके से चीज़ें रखी हुई है कि करके निकाल लेते हैं। तो ये हमारा Speedometer विथ लाइन केबल और ये है हमारा गियर सेट। फिलहाल इसे रखते हैं एक साइड और देख लेते हैं हमारा Speedometer एंड लाइन केबल। तो ये है केबल जिसके जरिए हम Speedometer को इस गियर से कनेक्ट करेंगे। क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, ठीक है, अच्छा खासा वेट भी है। फिलहाल इसे भी रखते हैं एक तरफ और देख लेते हैं मेन चीज। पैकेजिंग बड़ी ही पुअर है। तो जैसा कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था पैकेजिंग काफ़ी ख़राब थी, पर प्रोडक्ट यहाँ पे ठीक है, डैमेज नहीं है, अच्छी बात है। और ये है आपके सामने brand new mechanical speedometer for your bicycle. Thumbs up, build quality अच्छी है। साइड का जो बिल्ड है वो प्लास्टिक का है और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, टफ लग रहा है ये भी। पीछे के साइड जो ब्रैकेट लगा है इससे हम कनेक्ट करेंगे इसे अपने बाइसिकल में। इसको अनस्क्रू करके ये वाला हिस्सा हमारे बाइसिकल के हैंडल बार में लगेगा और ये जो कनेक्टर दिख रहा है इसमें दूसरा छोर लगेगा हमारे लाइन केबल का। चलिए आपको दिखा देना हूँ किस तरीके से कहाँ पे क्या कनेक्ट होगा। सबसे पहले इस गियर सिस्टम में कनेक्ट कर देते हैं ये केबल। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे हो गया। फिर दूसरा जो छोर है वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा हमारे Speedometer में। तो ये देखिए अभी ये रेडी Installation के लिए फ़िलहाल इसका थोड़ा सा ओवरव्यू करा देता हूँ। Speedometer में यहाँ पे आरपीएम और स्पीड किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मेंशन की गई है। साथ ही साथ ये हमारी स्पीड की सोई, उसके जस्ट नीचे यहाँ पे कितने किलोमीटर हम इसे राइड कर चुके हैं वो सारा कुछ यहाँ पे कैलकुलेट होगा। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था दिखाने को, चलिए फटाफट इसे करते हैं अपने बाइसिकल में इंस्टॉल। तो ये है मेरी बाइसिकल। सबसे पहले हमें बाइसिकल के फ्रंट टायर को रिमूव करना होगा और ये जो स्पीड गियर है वो राइट साइड में इंस्टॉल होगा इसके स्पिन रोटेशन के हिसाब से। तो इसको कर लेते हैं सबसे पहले ओपन। ये देखिए बोल्ट काफ़ी हैवी और स्ट्रांग है।
सेम अदर साइड का भी बोल्ट हम कर लेते हैं ओपन। ओके, तो दोनों साइड का यहाँ पे बोल्ट और वॉशर निकल गया है बाहर और अभी मैंने टायर को भी निकाल दिया है बाहर। नेक्स्ट हम Speedometer के गियर सेट को फ्रंट टायर के राइट साइड में इंस्टॉल करेंगे। उससे पहले आपको बता दें, इसको मजबूत और स्ट्रांग रखने के लिए यहाँ पे मैंने कुछ वाशर परचेज किए हैं, जिससे कि इसको और ज़्यादा मजबूती मिलेगी जब हम इसको टाइट करेंगे, क्योंकि इसका जो पूरा का पूरा बिल्ड है वो प्लास्टिक का है। तो चलिए इसको लगा के करते हैं Test. तो यहाँ पे देखिए वाशर को कुछ इस तरीके से अंदर के साइड में मैंने लगा दिया, जो कि परफेक्टली मैंने इसके साइज का परचेज किया है। नेक्स्ट अभी टायर को लगा के हम देखेंगे कि इसकी वाशर लगाने के बाद क्या हमारा ये जो गियर सेट है वो स्पोक के पास कनेक्ट हो पा रहा है या नहीं। तो ये देखिए स्पोक को ये हल्का सा टच कर रहा है, ये पूरा अच्छे से यहाँ पे कनेक्ट होना चाहिए। तो इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करूँगा। आप इसको एक्सटेंड करने के लिए अपने प्लायर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने देखिए इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया है। और आपको इसको बहुत केयरफुली करना है, इसको तोड़ना नहीं है, क्योंकि अंदर वाला पोर्शन स्पिन भी करना चाहिए स्मूथली। नेक्स्ट अभी टायर को हम कम्प्लीटली कनेक्ट करके एक बार इंस्टॉल करके देखते हैं। तो अभी टेस्टिंग पर्पज़ के लिए मैंने जो इसका गियर सेट है उसके अंदर के साइड और बाहर के साइड वॉशर लगाया है, उसके साथ साथ साइकिल का जो वॉशर आता है वो भी कनेक्ट किया है। और जब मैंने बोल्ट यहाँ पे टाइट करने की कोशिश की तो देख सकते हैं इसमें थोड़ा भी जगह नहीं बचा है इसको टाइट करने के लिए, जो कि सेफ नहीं है। और ये देखिए यहाँ पे इसको मैंने कम्प्लीटली जितना टाइट हो सका करा है, पर देखिए ये बहुत थोड़ा सा यहाँ पे कस पाया है। तो मुझे यहाँ पे कुछ वॉशर को कम करना होगा इसको परफेक्टली सेफली कनेक्ट करने के लिए। तो नेक्स्ट डे मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा Installation कंप्लीट कर लिया है, आपको दिखा दूं तो जो गियर के अंदर वॉशर मैंने लगाया था वो मैंने लगा हुआ छोड़ दिया है, पर गियर के बाहर वाला जो बड़ा वाला मोटा वाला वॉशर था उसको मैंने निकाल दिया और साइकिल के जो बोल्ट के बगल में वॉशर था उसको भी मुझे निकालना पड़ा इसको अच्छे तरीके से टाइट करने के लिए। और ये सारा कुछ करने के बाद अभी देखिए आप ये गियर के मेटल वाला हिस्सा स्पोक्स में अच्छे से कनेक्ट हो गया है। अभी पहिए के स्पिन होने के दौरान ये चीज़ भी आसानी से स्पिन होगी। केबल को मैंने कुछ इस तरीके से ऊपर लाया है और यहाँ पे एक टाई केबल का इस्तेमाल करके यहाँ पे कर दिया है टाई। उसके बाद ऊपर हैंडल बार के राइट साइड में मैंने कनेक्ट कर दिया अपना Speedometer. इसको किस तरीके से कनेक्ट करना है सिंपल है, बस स्क्रू को यहाँ पे नीचे से कर देना है टाइट और केबल को कर देना है कनेक्ट। नेक्स्ट आपको दिखा दूं आगे वाला पहिया बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है, जो कि घूमना चाहिए। और अभी आ गया है वक्त टेस्टिंग का। तो लेके साइकिल में निकल गया हूँ बाहर और देख सकते हैं जो स्पीड यहाँ पे शो हो रही है वो 10 से 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड यहाँ पे शो हो रही है। शायद आप ठीक से ना देख पा रहे हो क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है, मतलब मेरा फ़ोन है, और एक हाथ से मैं राइड कर रहा हूँ। और यहाँ पे शाम का टाइम भी हो गया है तो लो लाइटिंग में ठीक से कैप्चर नहीं हो पाया है, पर आपको एक आइडिया लग रहा होगा कि Speedometer यहाँ पे काम कर रहा है। इसको मैं बिल्कुल स्लोली राइड कर रहा हूँ, स्पीड 12 से 13 किलोमीटर पर आवर आप सामने देख सकते हैं। तो Speedometer बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है और जितना किलोमीटर आपने राइड किया है वो सारा कुछ इस मीटर में दिखेगा भी।
तो दोस्तों ये था मेरा unboxing review installation test video इस Mechanical Speedometer for bicycle का। शायद आपको पसंद आया होगा, शायद ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हाँ तो नीचे कमेंट में लिख के बताना, और यार वीडियो को लाइक भी करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर इस Speedometer को आप परचेज करना चाहते हैं तो Buy Link हर बार की तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके प्राइस चेक कर सकते हैं या फिर परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी और क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन तो फ्री है। इसके अलावा मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो इधर आईडी शो हो रही है, जाके फॉलो कर लेना, मैसेज करना, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा। तो बस मेरे हिसाब से यही था सारा कुछ इस वीडियो में। चलता हूँ, फिर मिलूंगा किसी दिन किसी और वीडियो में। तब तक के लिए आपको रखना अपना ख्याल, कोरोना से बच के रहो। See you again, bye bye.